नमस्कार दोस्तों, मैं कन्हैयालाल स्वागत करता हूं आपका इस YouTube channel study with kl sir में। दोस्तों आज फिर आपके सामने हाजिर हूं रीट हिंदी का मॉडल टेस्ट पेपर लेकर। दोस्तों ये रीट हिंदी का दूसरा टेस्ट है, दूसरा मॉडल पेपर है और ये सभी प्रश्न परीक्षाओं में आ चुके हैं। तो वीडियो की इंपॉर्टेंस आप समझ सकते हैं। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिए, वीडियो को पूरा देखिए। अगर आपने पहला मॉडल पेपर नहीं देखा है हिंदी का रीट वाला तो आप उसे ज़रूर देखिए। आई बटन पर उसका लिंक मिल जाएगा और डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो बिल्कुल चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दोस्तों वीडियो के आखिर में कमेंट में ज़रूर बताकर जाना कि आपके कितने सही हुई है और प्रश्न आपको कैसे लगे, क्योंकि दोस्तों सारे ही प्रश्न परीक्षाओं में आ चुके हैं। चलिए पहला प्रश्न है, भाषा सीखने सिखाने के संदर्भ में गृह कार्य का उद्देश्य होता है। सीटेट 2015 में आ चुका है। सीखने को विस्तार देना, कॉपियां भरवाना, अभिभावकों को प्रसन्न करना, बच्चों को कार्य में व्यस्त रखना। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प नंबर एक, सीखने को विस्तार देना। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर दो, प्राथमिक स्तर पर आधारभूत कौशल है। सीटेट 2014 में आ चुका है। लिखना और बोलना, पढ़ना और सुनना, पढ़ना और लिखना, सुनना और बोलना। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प नंबर चार, सुनना और बोलना। प्राथमिक स्तर पर आधारभूत जो कौशल है, जो बेसिक कौशल है, वो सुनना और बोलना होते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर तीन, दी गई सहायक सामग्री में से शेष से भिन्न सहायक सामग्री चुनिए। सीटेट 2014 में आ चुका है। समाचार पत्र, बाल साहित्य, टेलीविजन, पत्र पत्रिकाएं। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर तीन, टेलीविजन। दोस्तों टेलीविजन अलग है, ये पत्र पत्रिकाएं, बाल साहित्य पत्रिकाएं ये पढ़ने का है, और जो टेलीविजन है ये श्रव्य दृश्य है, देखने और सुनने दोनों तरह का। प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर चार, हिंदी में संधि विच्छेद हेतु उत्तम शिक्षण विधि है। थर्ड ग्रेड 2013 में आ चुका है। अनुवाद पद्धति, भाषण पद्धति, आगमन निगमन पद्धति, वाद विवाद पद्धति। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर तीन, आगमन निगमन पद्धति। संधि विच्छेद हेतु उत्तम जो सबसे बढ़िया है वो आगमन निगमन पद्धति होगी। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर पांच, घर की भाषा और विद्यालय में पढ़ाई जाने वाली भाषा सीटेट 2013 में आ चुका है। सदैव टकराहट से गुजरती है, सदैव समान होती है, समान हो सकती है, सदैव अलग अलग होती है। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर तीन, समान हो सकती है। घर की भाषा और विद्यालय में पढ़ाई जाने वाली भाषा समान हो सकती है। विकल्प नंबर तीन सही रहेगा। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर छह, भाषा सीखने के लिए कौन सा कारक सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? सीटेट 2012 में आ चुका है। भाषा के व्याकरणिक नियम, पाठ पर आधारित प्रश्नोत्तर, भाषा की पाठ्य पुस्तक, समृद्ध भाषिक वातावरण। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है?
दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर चार, समृद्ध भाषिक वातावरण। भाषा सीखने के लिए सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है समृद्ध भाषिक वातावरण। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर सात, भाषा की पुस्तक का निर्माण करते समय सबसे कम महत्वपूर्ण बिंदु है। सीटेट 2012 में आ चुका है। अभ्यासों में वैविध्य, पाठों की संख्या, विषय वस्तु में वैविध्य, भाषा की विभिन्न छटाएं। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर दो, पाठों की संख्या। सबसे कम महत्वपूर्ण यही होगा विकल्प नंबर दो। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर आठ, बहुभाषिकता भाषा की समृद्धि को खतरे में डालती है, भाषा सीखने में बाधा उत्पन्न करती है, भाषा सीखने में एक महत्वपूर्ण संसाधन है, भाषा सीखने में बहुत बड़ी बाधा है। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? सीटेट 2012 में यह प्रश्न आ चुका है दोस्तों। दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर तीन, भाषा सीखने में एक महत्वपूर्ण संसाधन होता है। बहुभाषिकता भाषा सीखने में एक महत्वपूर्ण संसाधन है। चलिए अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर नौ, भाषा विद्यालय में ही सीखी जाती है, एक नियमबद्ध व्यवस्था है, सदैव व्याकरण के नियमों का ही अनुगमन करती है, नियमों की जानकारी से ही निखरती है। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? सीटेट 2012 में यह प्रश्न भी आ चुका है। दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर दो, एक नियमबद्ध व्यवस्था है। यहाँ पर विकल्पों के हिसाब से विकल्प नंबर दो अपना सही होगा। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर दस, बच्चे विद्यालय आने से पहले अपनी भाषा की नियमबद्ध व्यवस्था की व्यावहारिक कुशलता के साथ आते हैं, कोरी स्लेट होते हैं, भाषा का समुचित उपयोग करने में समर्थ नहीं होते हैं, भाषा के चारों कौशलों पर पूर्ण अधिकार रखते हैं। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? सीटेट 2012 में यह प्रश्न आ चुका है। दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प नंबर, यहाँ पर सही उत्तर होगा दोस्तों विकल्प नंबर एक, अपनी भाषा की नियमबद्ध व्यवस्था की व्यावहारिक कुशलता के साथ आते हैं। दोस्तों जब बच्चे विद्यालय में आते हैं तो वो अपने जो उनकी भाषा होती है उसमें व्यावहारिक कुशलता के साथ आते हैं, वो अपनी भाषा को व्यावहारिक रूप से अच्छे से जानते हैं। तो यहाँ पर विकल्प नंबर एक अपना सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर ग्यारह, उच्चारण कौशल की परीक्षा। उच्चारण कौशल की परीक्षा किससे ली जा सकती है? आरटेट 2012 में आ चुका है। लिखित परीक्षा, मौखिक परीक्षा, निबंधात्मक परीक्षा, वस्तुनिष्ठ परीक्षा। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प नंबर दो, मौखिक परीक्षा। मौखिक परीक्षा होगा दोस्तों, क्योंकि उच्चारण कौशल की परीक्षा मौखिक से ही ली जा सकती है विकल्पों के हिसाब से। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर बारह, उपचारात्मक शिक्षण में नहीं होना चाहिए। आरटेट 2012 में आ चुका है। उत्साहवर्धन, अभ्यास, उपहास, सहानुभूति। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है?
दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर तीन, उपहास। उपहास नहीं होना चाहिए, उपचारात्मक शिक्षण में उपहास नहीं होना चाहिए। बाकी उत्साहवर्धन, अभ्यास और सहानुभूति हो सकती है, कोई दिक्कत नहीं है। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर तेरह, भाषा कौशलों की संख्या है, आरटेट दो हज़ार बारह में आ चुका है, पाँच चार तीन दस। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर दो, चार। भाषा कौशलों की संख्या चार है दोस्तों, चार भाषा कौशल है S L S R W, सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना, चार हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर चौदह, लेखन कला का विकास होता है देखने से, सुनने से, अनुकरण से, अभ्यास से। आरटेट दो हज़ार बारह में आ चुका है। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर चार, अभ्यास से। लेखन कला का विकास अभ्यास से होता है। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर पंद्रह, व्याकरण ज्ञान की आवश्यकता है, थर्ड ग्रेड दो हज़ार बारह में आ चुका है। भाषा लिखना सीखने में, भाषा को बोलना सीखने में, भाषा को समझने में, भाषा के शुद्ध प्रयोग में। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर चार, भाषा के शुद्ध प्रयोग में। व्याकरण ज्ञान की आवश्यकता भाषा के शुद्ध प्रयोग में होती है। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर सोलह, दिग्दर्शक में कौन सी संधि है? पटवारी दो हज़ार ग्यारह में आ चुका है। विसर्ग, वृद्धि, अयादि, व्यंजन। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर चार, व्यंजन संधि। यहाँ पर दिग्दर्शन में व्यंजन संधि होगी और इसका जो विच्छेद है वो होगा दिक प्लस दर्शक। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर सत्रह, इत्येवं संधि का विच्छेद होगा, कृषि पर्यवेक्षक दो हज़ार बारह में आ चुका है। इत्य प्लस एवं, इति प्लस एवं, इत्य प्लस एवं और इति प्लस एवं। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प नंबर दो, इति प्लस एवं, इत्येवं बनेगा, यण संधि होगी। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर अट्ठारह, चिन्मय शब्द का संधि विच्छेद है, सेकंड ग्रेड दो हज़ार ग्यारह में आ चुका है। चिन्ह प्लस मय, चित्त प्लस मय, चित्र प्लस मय और चित्त प्लस मय। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर दो, चित्त प्लस मय। चित्त प्लस मय को मिलाने से चिन्मय बनेगा और यहाँ पर व्यंजन संधि होगी। और अगर संस्कृत की बात की जाए तो इसमें सचुत्व संधि होगी दोस्तों, सचुत्व संधि। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर उन्नीस, प्राप्त उदक में कौन सा समास है? बीएसटीसी दो हज़ार सत्रह में आ चुका है। कर्मधारय संप्रदान तत्पुरुष, कर्म तत्पुरुष, द्विगु। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर तीन, कर्म तत्पुरुष। दोस्तों प्राप्त उदक में कर्म तत्पुरुष होगा, उदक को प्राप्त, जल को प्राप्त। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर बीस, परमानंद में समास है, यूपीपीएससी कानून को दो हज़ार पंद्रह में आ चुका है। द्वंद्व समास, कर्मधारय, अव्ययीभाव, बहुव्रीहि। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प नंबर दो, कर्मधारय समास। यहाँ पर परमानंद, आनंद जो है उसकी विशेषता बता रहा है, परम आनंद है, तो यहाँ पर कर्मधारय समास होगा। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर इक्कीस, सर्वनाम का प्रकार नहीं है, पटवारी मेन दो हज़ार सोलह में आ चुका है। निजवाचक, गुणवाचक, प्रश्नवाचक, पुरुषवाचक। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है?
दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर दो गुणवाचक। यहाँ पर सर्वनाम का प्रकार गुणवाचक नहीं है, बल्कि निजवाचक, प्रश्नवाचक और पुरुषवाचक ये तीनों ही सर्वनाम के प्रकार हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर 22, गीता मंद मंद मुस्कुरा रही है, वाक्य में मंद मंद व्याकरण की दृष्टि से क्या है? यूके टेट 2015 में आ चुका है। विशेषण, क्रिया विशेषण, संज्ञा, सर्वनाम। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर दो क्रिया विशेषण। दोस्तों यहाँ पर मंद मंद जो है वो क्रिया विशेषण है, क्योंकि दोस्तों जो मंद मंद है वो मुस्कुराना उसकी विशेषता बता रहा है, तो क्रिया विशेषण है। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर तेईस, आंख का पर्यायवाची नहीं है। एसएसबी कांस्टेबल 2016 और 17 में आ चुका है। चक्षु, लोचन, अक्षी, दृष्टि। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर चार दृष्टि। यहाँ पर आंख का पर्यायवाची दृष्टि नहीं है, ये नजर का पर्यायवाची है। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर चौबीस, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द लक्ष्मी का पर्यायवाची नहीं है? सीजी छत्तीसगढ़ कानून को 2017 में आ चुका है। इंदिरा, कमला, पद्मा, अरुणा। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर चार अरुणा। अरुणा जो है वो लक्ष्मी का पर्यायवाची नहीं है। बाकी इंदिरा, कमला और पद्मा ये तीनों ही लक्ष्मी के पर्यायवाची है। अगला प्रश्न है दोस्तों, अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर 25, जो इंद्रियों से प्राप्त नहीं किया जा सके उसे क्या कहते हैं? सेकंड ग्रेड 2014 में आ चुका है। निराकार, अगोचर, निर्गुण, निर्विकार। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर दो अगोचर। जो इंद्रियों से प्राप्त नहीं किया जा सके उसे अगोचर कहते हैं। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 26, लोग रामायण पढ़ते हैं, वाक्य में कौन सी क्रिया है? यहाँ पर है क्रिया है। पटवारी 2011 में आ चुका है। सकर्मक क्रिया, अकर्मक क्रिया, प्रेरणार्थक कोई नहीं। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर आएगा विकल्प नंबर एक सकर्मक। लोग पढ़ते हैं, क्या पढ़ते हैं? रामायण पढ़ते हैं, तो यहाँ पर विकल्प नंबर एक आएगा सकर्मक। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर सत्ताईस, नाच नचाना मुहावरे का आशय है। एमपीपीएसआई, एमपीएसआई 2017 में आ चुका है। परेशान करना, मंच पर नृत्य निर्देशन करना, कीर्तन करवाना, नृत्य कला में पारंगत करना। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प नंबर एक परेशान करना। नाच नाचाना मुहावरे का अर्थ होगा परेशान करना। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर अट्ठाईस, गोबर गणेश होना मुहावरे का अर्थ है। उत्तराखंड कांस्टेबल 2016 में आ चुका है। मूर्ख होना, गोबर गैस बनाना, बायोगैस, विद्वान होना। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प नंबर एक मूर्ख होना। गोबर गणेश होना का मतलब होगा मूर्ख होना। तो चलिए दोस्तों अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर उनतीस, भीतर से शत्रुता और ऊपर से मीठी बात करने के भाव को व्यक्त करने वाली लोकोक्ति है। हाईकोर्ट एलडीसी 2017 राजस्थान में ये प्रश्न आ चुका है। आम के आम गुठली के दाम, दूर के ढोल सुहावने, दोनों हाथों में लड्डू, मुंह में राम बगल में छुरी। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प नंबर चार मुंह में राम बगल में छुरी। ये यहाँ पर सही उत्तर होगा विकल्प नंबर चार। चलिए दोस्तों अगला और आखिरी तीसवा प्रश्न। उससे पहले आपसे निवेदन है कि अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें दोस्तों।
प्रश्न नंबर तीस है, मुझसे उठा नहीं गया, वाक्य में वाच्य है। यूपी टेट 2017 में आ चुका है। कर्तृवाच्य, कर्मवाच्य, भाववाच्य कोई नहीं, तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है। दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प नंबर तीन, भाववाच्य। मुझसे उठा नहीं गया, इस वाक्य में यहाँ पर भाववाच्य होगा, भाव प्रधान है। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं जल्दी ही नए वीडियो नए टेस्ट में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।